तो इंडेंटेड की के अंदर क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया कि Dichotomous की जो होती है वो दो तरह की होती है, इंडेंटेड की होती है और Bracketed की होती है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता कि ये किस तरह से काम करती है, कि इनके लिखने का जो पैटर्न है या इनके काम करने का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा बस स्लाइट डिफरेंस होता है इन दोनों कीज़ में, सिर्फ लिखने के पैटर्न में कि किस तरह चॉइसेस दी जा रही है, ठीक है, किस वे में दी जा रही है, बस उसके पैटर्न में थोड़ा डिफरेंस होता है, बाकी बिल्कुल सेम होती है, ठीक है। यदि हम एग्जाम्पल के तौर पे समझें तो इंडेंटेड की के अंदर चॉइस को हमेशा लेफ्ट मार्जिन से थोड़ा सा डिस्टेंस पे लिखा जाता है, ये होता है इंडेंटेड की में। प्रोसीजर सेम है, जस्ट अपोजिट होता है आपका Bracketed की में। Bracketed की के अंदर क्या होता है कि आपकी जो दोनों चॉइस है वो साइड बाय साइड दी जाती है, ठीक है। आपके पास है, मैंने यहाँ आपको एक कपलेट दिया, उस कपलेट में क्या हुआ, उसके बाद आपको उसके नीचे ही दोनों चॉइस आपको दी गई है। लेकिन यहाँ क्या होता है, आपको दोनों कपलेट एक साथ लिखने होते हैं। यदि आपके पास ये सिचुएशन है तो आप सेकंड नंबर पे जाइए, ठीक है। यदि आपके पास में सेकंड आपने चॉइस डाली है कि सीड्स राउंड है तो आपको किस पे जाना है, थ्री पे जाना है, तो गो टू थ्री। आपकी सीड का जो शेप है वो कैसा है, ऑब्लोंग है, तो आपको किस पे, सेकंड ऑप्शन पे जाना है। तो सेकंड पे उसकी चॉइस लिखी है, क्या चॉइस है कि सीड यदि वाइट है तो वो नॉर्दर्न बीन्स कहलाएंगे और यदि सीड्स ब्लैक है तो वो ब्लैक बीन्स कहलाएंगे, ठीक है। सेकंड चॉइस क्या थी हमारी कि सीड्स राउंड है तो आपको किस पे जाना है, गो टू थ्री। तो आपके थ्री पे क्या लिखा है कि सीड्स राउंड है तो वो क्या होंगे, आपके सोयाबीन्स कहलाएंगे, ठीक है। यानी कहने का मतलब है सब आइडेंटिफाई कर रहे हैं, लेकिन लिखने का पैटर्न जो है या काम, इनका जो प्रोसीजर है कि किस तरह से इनको जो है वो काम करती है, वो क्या होता है, बस ये पैटर्न है। यानी कुछ नहीं, इंडेंटेड की के अंदर लेफ्ट मार्जिन से थोड़ा सा डिस्टेंस पे लिखी जाती है चॉइसेस को, और Bracketed की में साइड बाय साइड लिखी जाती है, और कोई डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि इंडेंटेड की होती है और Bracketed की होती है, ठीक है। Let's sum up the topic with pretty example, ताकि क्या हो आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि एक्चुअली Taxonomic की क्या होती है, ठीक है। तो एक बहुत अच्छे से एग्जाम्पल से हम समझते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली की जो होती है वो कैसे काम करती है, ठीक है। Taxonomic की क्यों कहते हैं कि ये बहुत यूज़फुल और सिंपल टूल है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। मैंने अभी आपको कहा था एक प्रिटी एग्जांपल के साथ में हम समअप करेंगे। तो प्रिटी एग्जांपल क्या है, एक प्रिटी फ्लावर है, ठीक है, एक प्रिटी प्लांट है जिसका एग्जांपल से हम समझेंगे कि कीज जो है एक्चुअल में काम कैसे करती है, ठीक है। Rhododendron एक प्लांट होता है, बहुत सुंदर सा प्लांट होता है जिसकी बहुत अच्छे से फ्लावर होते हैं, ठीक है। आपके पास एक अननोन स्पेसिमेन है।
किसका है? Rhododendron का है। आपको ये पता है कि ये जो प्लांट है, ये जो स्पेसिमेन हमने लिया है, ये Rhododendron का है, ठीक है। लेकिन आपको ये नहीं पता कि इसकी स्पीसीज कौन सी है, ठीक है। आपको ये तो पता है कि इसका जीनस जो है वो Rhododendron है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि इस जीनस की स्पीसीज कौन सी है, यानी इस प्लांट की स्पीसीज कौन सी है। तो आपको क्या करना है, इसकी स्पीसीज को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। अब स्पीसीज को हम आइडेंटिफाई करने के लिए क्या कर रहे हैं, कीज़ का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। कीज़ के यूज़ में क्या करते हैं हम, सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है कि हम रेफरेंस तैयार करा हुआ होता है हमारे पास में, या फिर हम बोल सकते हैं कि हमारे पास रेफरेंस के तौर पे जितनी भी Rhododendron की स्पीसीज़ है उनके सबके क्या होते हैं, हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है। तो वो क्या काम करता है, आपका रेफरेंस की तरह काम करता है, ठीक है। तो हमारे पास Rhododendron की ये पाँच स्पीसीज़ हैं, ठीक है। Rhododendron sikkimense, fulgens, wallichii, aeruginosum and campanulatum, ठीक है। ये पांच आपके पास क्या है, Rhododendron की स्पीसीज है। लेकिन जो हमारा स्पेसिमेन है हमें ये नहीं पता कि वो इन स्पीसीज में से किसको बिलोंग करता है, ठीक है। अब हमें पता करना है कि जो हमारा स्पेसिमेन है वो इनमें से किससे बिलोंग करता है, ठीक है। अब हम वो हम कैसे पता करेंगे, सपोज कीजिए कि हमारे पास जो स्पेसिमेन है, तो यदि हम उसके आ, मैंने आपको बताया कि बहुत सुंदर से फ्लावर्स होते हैं, ठीक है, Rhododendron के। तो सबसे पहले हमने जो कैरेक्टर चूज़ किया कि इसके फ्लावर का कलर, कि कलर क्या है इस फ्लावर का, ठीक है। तो फर्स्ट जो हमने कैरेक्टर लेते हैं वो ले लिया हमने फ्लावर कलर ले लिया हमने, ठीक है। Rhododendron के जो प्लांट्स होते हैं उनमें दो तरह के फ्लावर्स होते हैं, एक होता है रेड, एक होता है पिंक कलर का, ठीक है, ठीक है। एक होता है रेड, एक होता है पिंक, दो कलर के फ्लावर्स होते हैं Rhododendron में। रेड और पिंक ये जितनी भी स्पीसीज हैं इनमें से कुछ ऐसी स्पीसीज होगी जिसके अंदर फ्लावर कैसा होता है, रेड होता है। कुछ ऐसी स्पीसीज होंगी जिनके अंदर फ्लावर का कलर कैसा, पिंक होता है, ठीक है। इनके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता है। और ये जो स्पेसिमेन है इसको अब आपको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है। ऑब्जर्वेशन में आपने डाला कि हो सकता है आपका जो स्पेसिमेन है उसका रेड कलर भी हो सकता है फ्लावर का कलर, या पिंक कलर भी हो सकता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि जो ये कलर है, इस कलर के बेस पर हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि इसको किस तरह से अप्लाई किया जाता है, ताकि हमें पता रहे, ताकि हम इजी वे में उसको आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। जो चीज़ आइडेंटिफाई होती जाएगी उससे सेपरेट करते जाएंगे, जो कैरेक्टर लिया है उससे मैच नहीं करती है, वो स्पीसीज़ को क्या करेंगे हम एलिमिनेट करते जाएँगे, ठीक है। फर्स्ट जो हमारा कैरेक्टर है कलर ऑफ फ्लावर, वो लेकर हम क्या करते हैं, चॉइसेस डालते हैं और आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि हमारी जो अननोन स्पेसिमेन है वो इनमें से किस स्पीसीज से बिलोंग करता है, ठीक है। तो वो देखते हैं हम। तो मैंने अभी आपको बताया कि Rhododendron की कितनी पाँच स्पीसीज़ के बारे में बताया जो आपके पास रेफरेंस के तौर पे है, ठीक है। हम उसमें से जो हमारा जो अननोन स्पेसिमेन है उसका कलर जो है वो रेड है, ठीक है, या फिर जो हमने स्पेसिमेन लिया उसका कलर, उसके फ्लावर का कलर कैसा है, पिंक कलर का है, ठीक है। यानी हमारे पास ये दो ऑप्शन है, लेकिन हमारे पास ये दो ऑप्शन है, लेकिन हमारे पास पॉसिबिलिटीज़ कितनी है, पाँच पॉसिबिलिटीज़ है, यानी पाँच स्पीसीज़ के बारे में हमें पता है और ये हमें पता है कि जो कैरेक्टर हमने ऑब्जर्व किए हैं वो इन स्पीसीज़ में से कि कोई ना कोई ऐसी है जिससे हमारा जो स्पेसिमेन है वो बिलोंग करता है। तो सबसे पहले हमने क्या कैरेक्टर लिया, यानी हमारा जो स्टार्ट होता है, ये जो प्रोसीजर स्टार्ट होता है वो कैसे होता है, हमेशा आपके पास में मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं, यानी आपको पता है कि आपके पास में इतनी सारी वेराइटीज़ है, इतने सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो लेकिन जैसे जैसे अब आप क्या करोगे, हम चॉइस लेते जाएँगे। चॉइस लेने के बाद क्या होगा, स्पेसिमेन है उसके साथ में हमारी जो रेफरेंस कैरेक्टरिस्टिक्स है या रेफरेंस के तौर पे हमने जो स्पीसीज़ ली हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स और हमारा जो ऑब्जर्विंग फीचर्स हैं वो यदि मैच करते हैं तो वो स्पीसीज़ हम क्या करते हैं, सेपरेट कर लेते हैं और बाकी जो इतनी भी स्पीसीज़ होगी वो क्या होगी, इस प्रोसीजर से एलिमिनेट होती जाएगी, ठीक है। तो ये काम होता है हमारे कीज़ का। अब ये कैसे करती है उसको हम समझते हैं, ठीक है। हमने फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक क्या चूज़ किया, flowers in shades of red, कि रेड कलर का हम, हमने पहला एक कैरेक्टर चूज़ किया है कि रेड कलर का फूल है हमारे पास में, ठीक है। तो रेड कलर के फ्लावर में भी क्या होता है कि उसके शेड में चेंज है, यानी मैंने आपको बोला बताया कि कीज़ क्या होती हैं, कीज़ कैसे काम करती हैं, वो हमेशा कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स होते हैं, ठीक है। एक दूसरे को अपोजिट या एक दूसरे को अपोज करने वाले दो स्टेटमेंट या दो चॉइसेस दी जाती है हमारे पास में और उसके हिसाब से हमें आइडेंटिफाई करना होता है हमारा ऑब्जेक्ट को, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास में दो चॉइस है। फर्स्ट चॉइस है कि फ्लावर्स ब्लड रेड, ठीक है, तो रेड आपका शेड है उसमें से भी क्या हो रहा है, आपका चॉइस मिल रही है। क्या चॉइस है कि ब्लड रेड आपके पास फ्लावर है, प्लस लीव्स जो है वो ऑब्लोंग है, ओवेट है और थिक है, ठीक है। ऐसा वो जो प्लांट है आपका जो ऑब्जर्विंग फीचर है वो ये है कि वो ब्लड रेड उसका फ्लावर है, लीव्स जो है वो थिक है और ऑब्लोंग ओवेट है। आप अपने कैरेक्टरिस्टिक्स चेक कीजिए जो आपने रेफरेंस के तौर पे देखे हैं कि इनमें से ऐसी कौन सी स्पीसीज़ है जिस फ्लावर का कलर कैसा है, ब्लड रेड है, प्लस उस प्लांट की जो लीव्स है वो ऑब्लोंग है, ओवेट है, प्लस थिक है। यदि वो कैरेक्टरिस्टिक्स आपने रेफरेंस चेक करके देखा तब आपको पता चलता है Rhododendron सिकीमेंस ऐसी स्पीसीज है जिसके अंदर ये कैरेक्टरिस्टिक होता है। आप ये चॉइस लेते हो तो आपकी स्पीसीज क्या हो गई, आइडेंटिफाई हो गई। आइडेंटिफाई कौन सी स्पीसीज हुई है कि Rhododendron सिकीमेंस आपकी आइडेंटिफाई हो गई। तो ये स्पीसीज आइडेंटिफाई होने के बाद आप क्या करते हो, इसको तो सेपरेट कर लेते हो क्योंकि ये तो आइडेंटिफाई हो गई, लेकिन जो आपके पास पाँच चार बची है, पाँच रेफरेंस लिए थे ना हमने, उसमें से चार जो स्पीसीज थी वो क्या हो गई, एलिमिनेट होती गई। यानी हमें हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो आइडेंटिफाई हो गया। का क्या हो गया आइडेंटिफाई? आपका जो अननोन स्पेसिमेन है वो किससे बिलोंग करता है, Rhododendron सिकीमेंस स्पीसीज से बिलोंग करता है, ठीक है। आपका जो सेकंड चॉइस आप लेते हो कि फ्लावर्स का कलर कैसा है, क्रिम्सन रेड है, लीव्स ब्रॉड है और आपकी शाइनी लीव्स है, तो आप चेक कीजिए अपना फिर से रेफरेंस कि ये इनमें से कौन सी स्पीसीज है जो इस कैरेक्टरिस्टिक को फुलफिल करती है, ठीक है। स्पीसीज इस कैरेक्टरिस्टिक को बिलोंग करती है वो क्या कहलाती है, आपकी Rhododendron फुलजेंस कहलाती है, ठीक है। तो जब आपने इस स्पीसीज को आइडेंटिफाई कर लिया तो बची हुई जो चार स्पीसीज है ये क्या हुई, आपकी एलिमिनेट हो गई। या तो इस तरह से क्या करते हैं हम चॉइसेस डालते जाते हैं। चॉइस हमारी होती है, चॉइस आपकी कैसे डिसाइड करते हो आप, जो आपने फीचर्स को ऑब्जर्व किया है, ठीक है, जो फीचर्स आपने डायग्नोज किए हैं, जो आपके पास स्पेसिमेन है, ठीक है, उसको आप आपके रेफरेंस के तौर पे जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनके साथ आप क्या करते हो, मैच करते हो। और मैच करने के बाद में जो चीज़ आपके मैच कर जाती है, जिससे कैरेक्टरिस्टिक आपके मैच कर जाते हैं, वो चीज़ क्या होती है, सेलेक्ट हो जाती है। और फिर जो चॉइस आप रिजेक्ट करते हो वो क्या हो जाती है, वो स्पीसीज या वो चॉइस आपकी एलिमिनेट हो जाती है। यानी एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन के बेस पे हमारी कीज जो है वो काम करती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आप, मैंने आपको बताया कि Rhododendron का फ्लावर का कलर जो होता है वो रोज़ पिंक भी होता है, पिंक कलर का भी होता है, ठीक है। अब हमारे पास जब हम फ्लावर का कलर ले रहे हैं, जब मैंने आपको बताया कि रेड लिया तब भी हमारे पास में दो चॉइस थी, ठीक है। जब हम शेड ले रहे हैं पिंक तब भी हमारे पास क्या आती है, चॉइसेस आती है, ठीक है। तब हमारे पास चॉइस आती है कि ऐसा फूल है कि फ्लावर जो है वो रोज़ पिंक का है, लेकिन उस फ्लावर के जो कैलिक्स हैं वो कैसे हैं, three to five M M long है, leaf under surface with tuft brown hair. अब आप चेक कीजिए, ये कैरेक्टरिस्टिक है आप, यानी आपके पास जो फूल का कलर है वो कैसा है, पिंक कलर का है, प्लस उसके साथ में कैलिक्स की ये कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं और आपके लीव्स के ये कैरेक्टरिस्टिक बता रहे हैं जी। ये कैरेक्टरिस्टिक्स जिस स्पीसीज के साथ में फुलफिल करेंगे आपका जो ऑब्जेक्ट है वो उस स्पीसीज से बिलोंग करेगा, ठीक है। तो आप जब चेक करते हो तो ये कैरेक्टरिस्टिक आपकी कौन सी स्पीसीज से बिलोंग करता है, Rhododendron वॉलिची से। आपके पास अननोन स्पेसिमेन है वो किससे बिलोंग किया, Rhododendron वॉलिची से। जो बाकी बची हुई आपके पास चॉइस है या बाकी बची हुई जो स्पीसीज है वो क्या हो गई आपकी, एलिमिनेट हो गई आपके प्रोसीजर से। और आपने क्या सेलेक्ट कर ली कि Rhododendron वॉलिची से ये हमारा स्पेसिमेन जो है वो कौन सी स्पीसीज से बिलोंग करता है, वॉल लीची से बिलोंग करता है, ठीक है। फिर हमारे पास ऑप्शन आता है, सेकंड चॉइस आती है, जो फ्लावर का कलर है उसकी जो मार्जिन है वो और अलग पर्पल कलर की आ रही है, यानी फ्लावर जस्ट रोज़ पिंक कलर का है लेकिन फिर भी थोड़ा सा डिफरेंट शेड का है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक आपकी किसी और स्पीसीज़ में मिलेंगी, ठीक है। यहाँ बात करी ये कैरेक्टरिस्टिक अलग आपकी स्पीसीज़ में शो करेंगे, जस्ट ये यहाँ पे आपके पास में दो चॉइस और दे रहा है, रोज़ पिंक के अंदर भी आपको दो चॉइस और मिल रही है, ठीक है। जब दो चॉइस मिलती है तो इस कैरेक्टरिस्टिक के साथ में या इस चॉइस के साथ में आपको दो चॉइस और मिल रही है। जब दो चॉइस और मिल रही है तो क्या हो रहा है कि जो इन कैरेक्टरिस्टिक्स को फुलफिल करेगी आपकी स्पीसीज़, उस स्पीसीज से आपका जो स्पेसिमेन है वो आइडेंटिफाई होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस चीज़ को आप या जो चॉइस को आप एक्सेप्ट करते हो वो आपकी चॉइस क्या होती है, सेलेक्ट कर ली जाती है, यानी जो स्पीसीज़ है या जो भी आपका सिस्टम है वो क्या कर लिया जाता है, सेलेक्ट कर लिया जाता है, और बाकी बचे हुए जो जितने भी आपके पास ऑप्शन होते हैं उनको क्या कर देते हो आप, रिजेक्ट कर देते हो। जब रिजेक्ट कर रहे हो तो वो आपका वो जो रेस हो रही है, आपकी आइडेंटिफिकेशन की जो रेस चल रही थी उसमें से वो स्पीसीज़ या वो सिस्टम बाहर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो आइडेंटिफाई हो चुका है, ठीक है। इसी तरह यानी कैरेक्टरिस्टिक्स के कंपैरिजन के बेस पर हम कीज़ का यूज़ करते हैं। यानी कीज़ का यूज़ कैसे किया जाता है आइडेंटिफिकेशन के तौर पे कि हम यहाँ पर कंपैरिजन करते हैं दो कैरेक्टरिस्टिक्स में। जब दो अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स को हम कंपेयर करते हैं और उनमें जब कुछ सिमिलरिटी मिलती है तो वो उसके अकॉर्डिंग हम हमारे जो ऑब्जेक्ट है उसको आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। और दूसरा हमारे पास जो चॉइस होती है कि हम एक जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करें और एक ऑप्शन को हम रिजेक्ट करते हैं, तो एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन के बेस पे हमारा ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेंट्स को आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। और ये आइडेंटिफिकेशन का जो प्रोसीजर होता है वो कैसे होता है, कीज़ के ज़रिए होता है, ठीक है। कीज़ क्या कहलाती हैं, जो कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स की सीरीज़ होती है वो क्या कहलाती है, कीज़ कहलाती है, ठीक है। इंटरेस्टिंग है ये टॉपिक, बहुत इंटरेस्टिंग है और आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। तो Taxonomic Keys के साथ ही हमारा कंप्लीट होता है first chapter the living world. I hope आप सभी को समझ में आया होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा और मेरे साथ BIOLOGY पढ़ने में मज़ा आया होगा। I hope आगे भी मज़ा आएगा, कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें कॉन्सेप्ट समझ में आने चाहिए, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश यही थी कि आप सभी को कॉन्सेप्ट अच्छे से मैं समझा सकूं। I hope मैं समझा भी पाई होंगी। तो नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, वो होगा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, और वो टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आप सभी को और भी ज़्यादा मज़ा आएगा जानने में कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस तरह के क्लासिफिकेशन हो, कि क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या है, क्लासिफिकेशन की कहानी है, पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। So stay tune till then, take care, thank you.